हेलो एवरीबॉडी, मैं doctor Taufiq Hussain, associate professor in higher education. आज हम इतिहास दर्शन के एक महत्वपूर्ण विषय, तथ्य और व्याख्या के बीच में क्या संबंध है, इसके विषय में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इतिहास में जो तथ्य है उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, लेकिन केवल तथ्य ही महत्वपूर्ण नहीं होते, तथ्यों के साथ साथ उसकी व्याख्या है वो भी महत्वपूर्ण होती है। इस तथ्य और व्याख्या में क्या संबंध है, इस विषय में जानना है वो अति आवश्यक है। हालाँकि तथ्य और व्याख्या दो अलग अलग हैं, लेकिन एक के बिना दूसरे का महत्व नहीं है। प्रसिद्ध इतिहासकार हेनरी पिरेन है, उनका कहना था कि समाज में रहने वाले सभी मनुष्यों के कार्य और उपलब्धियों की कहानी है वह इतिहास है। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। इतिहास में समाज में रहने वाले सभी मनुष्य के कार्यों और उपलब्धियों का जो एक तरह से उपलब्धियों को एक ऐतिहासिक तथ्य के रूप में है वो स्थान नहीं दिया जाता है। यदि हम ऐतिहासिक विभिन्न ऐतिहासिक घटनाओं का अवलोकन करें, जिस प्रकार हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में देखें, रूस की क्रांति या फ्रांस की क्रांति के विषय में देखें, तो हम देखते हैं कि इन क्रांतियों का जो नेतृत्व करने वाले हैं उन्हीं को ही इस क्रांति में स्थान मिला, जबकि इस क्रांति में भाग लेने वाले जो लोग हैं वो बड़ी संख्या के अंदर थे, उनका इतिहास में नाम नहीं मिलता है। केवल इन क्रांतियों का नेतृत्व करने वाले लोगों के नाम ही हम इतिहास की पुस्तकों में पढ़ते हैं। तो हेनरी पीरेन का ये कहना कि इतिहास के अंदर है वो समाज में रहने वाले सभी मनुष्य के कार्य और उपलब्धियों का अध्ययन किया जाता है, ये सही प्रतीत नहीं होता। इसी प्रकार सामान्य जीवन में हम देखते हैं कि हम सामान्य जीवन के अंदर जो एक घटने वाली जो एक छोटी सी घटना होती है, वह घटना है, उस घटना का यदि हम दृष्टिपात करें, जैसे अंतिम संस्कार में ले जाती हुई जो डेड बॉडी है उसको हम देखते हैं, तो हालाँकि ये डे टू डे लाइफ के अंदर है वो घटती है और एक सामान्य सी घटना लगती प्रतीत होती है, लेकिन ये जो सामान्य से दिखने वाली जो घटना है, इस घटना ने ही महात्मा बुद्ध है उसके मस्तिष्क में इतना गहरा प्रभाव डाला कि उनको राजसी महल को छोड़ कर के उन्हें तपस्वी जीवन है, अर्थात जो एक, एक महावीर निष्क्रमण है उसको अपनाना पड़ा, अर्थात गृह त्याग करना पड़ा। अर्थात उस घटना को देख करके उन्होंने गृह त्याग कर लिया। एक छोटी सी घटना, जो मामूली घटना जो डे टू डे लाइफ के अंदर हम करते हैं, वो घटना है वो किस प्रकार एक साधारण सी घटना है वो ऐतिहासिक जो तथ्य वो बन जाती है।
तो तथ्य और ऐतिहासिक तथ्य के अंदर है वो अंतर इतना है कि जो तथ्य हैं, इतिहास है, इतिहास में तथ्यों की भरमार होती है, लेकिन सभी तथ्य हैं वो ऐतिहासिक तथ्य नहीं बनते हैं। ऐतिहासिक तथ्य वो बनते हैं जिनको इतिहासकार है वो इतिहास की घटना का वर्णन करने में इस्तेमाल करता है, उसे ऐतिहासिक तथ्य कहते हैं। इतिहास के अंदर तथ्यों की भरमार होती है, लेकिन सभी तथ्य है वो ऐतिहासिक तथ्य वो नहीं बनते हैं। इसी प्रकार यदि हम भारत की जो नेशनल मूवमेंट है उसकी हम चर्चा करें तो हम देखते हैं कि नेशनल मूवमेंट के अंदर जो स्वदेशी मूवमेंट है उसमें एक तरह से है वो काफ़ी आम लोगों ने है वो गांधी जी के आह्वान पर है वो किस प्रकार है वो विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार है वो किया जाता है और स्वदेशी वस्तुओं को अपनाया जाता है। 1905 के बंगाल विभाजन के पश्चात जो स्वदेशी आंदोलन चला तो उस इस स्वदेशी आंदोलन के अंदर है वो जो सभी लोगों ने जो विदेशी वस्तुओं को जलाया, उसका जो बहिष्कार किया, उसको ऐतिहासिक तथ्य के रूप में वो उसको मान्यता नहीं मिली। लेकिन जब मोतीलाल नेहरू ने है जब विदेशी वस्त्रों को जलाया तो ऐसी स्थिति के अंदर है वो मोतीलाल नेहरू के द्वारा जल जो विदेशी वस्त्रों का जो बहिष्कार किया गया वो एक ऐतिहासिक तथ्य बन गया। तो इसका अर्थ यह है कि, कि इसका अर्थ हम ये लगा सकते हैं कि जो महान व्यक्तियों के द्वारा जो किया गया जो साधारण सा कार्य है, जो अन्य व्यक्तियों के लिए जो साधारण सा कार्य है, वो महान व्यक्तियों के द्वारा किया गया जो कार्य है उसको एक ऐतिहासिक तथ्य की श्रेणी में है वो शामिल किया जाता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आ, आ, जो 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 इतिहास में घटने वाली जो प्रत्येक घटना है वो ऐतिहासिक नहीं होती है। ऐतिहासिक घटना है उसकी जो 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 कोई भी तथ्य जो ऐतिहासिक बनता है उसके लिए है जो कई बातें हैं वो महत्वपूर्ण बताई गई है। जैसे इसके विषय में बताया गया है कि जो प्रोफेसर गाट्स चाक है वो वो ये कहते हैं कि कोई भी जो तथ्य वो ऐतिहासिक तथ्य तब बनता है जब अतीत की घटी हुई कोई भी घटना है उसका कोई जो प्रत्यक्षदर्शी है वो हो। तो प्रत्यक्षदर्शी उसका वर्णन करते हैं तो वह ऐतिहासिक घटना बनती है। और न केवल प्रत्यक्षदर्शी हो अपितु उस घटना की ओर है वो इतिहासकार का ध्यान आकर्षित, वह घटना है वो इतिहासकार का ध्यान आकर्षित करे और एक तरह से इतिहासकार है वो उसका व्याख्यात्मक विवरण है वो प्रस्तुत कर सके। तो इस प्रकार जो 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 तथ्य है वो यदि ये विशेषताएँ होती हैं तो ऐसी स्थिति में वो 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 जो तथ्य है वो ऐतिहासिक तथ्य का स्थान है वो वो ग्रहण करता है। तो अतीत की घटना का प्रत्यक्षदर्शी ने वर्णन किया हो और उसका उसी रूप में है उसको स्वीकार कर लिया जाए, तो क्या उसे उसी रूप में स्वीकार कर लिया जा सकता है? लेकिन वास्तव के अंदर है, ऐतिहासिक तथ्यों के चयन में है, वो इतिहासकार की जो निर्णय है उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो तथ्यों के चयन के अंदर है, इतिहासकार है, वे केवल एक तरह से हम कह सकते हैं कि उन्हीं तथ्यों का चयन करता है जो कि उसकी विचारधारा के अनुरूप हो और वो जिस विचारधारा को स्थापित करना चाहता हो उसको स्थापित करने के अंदर वो तथ्य सहायक हो, उन्हीं तथ्यों को है वो इतिहासकार है उसका चयन करता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि तथ्यों के चयन के अंदर है वो इतिहासकार की जो रुचि है वो उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्योंकि जैसे औरंगजेब के विषय के अंदर सर यदुनाथ सरकार ने जो औरंगजेब ने जो मंदिरों को तोड़ा, उसके विषय के अंदर जो औरंगजेब यदुनाथ सरकार ने जो औरंगजेब के विषय में जो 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 तथ्य लिए और जो फारूकी है उसने जो औरंगजेब ने जो मंदिर तोड़े उसके विषय में तथ्य लिए, उन दोनों के अंदर है वो अंतर हमें दिखाई देता है। और दोनों ही है वो अपने अपनी विचारधारा है, एक औरंगजेब के समर्थन में और एक औरंगजेब के विरोध के अंदर है, वो अपनी बात कहने के अंदर है वो समर्थ होते हैं, क्योंकि वे उन्हीं तथ्यों का उन्होंने चयन किया जिन तथ्यों के द्वारा उनकी बात को है वो समर्थन मिलता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि तथ्यों के चयन के अंदर है वो इतिहासकार है उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। वो केवल उन्हीं तथ्यों का चयन करता है जो उसकी बात को है समर्थन कर सकें। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि तथ्यों के चयन के अंदर है वो इतिहासकार की जो रुचि है या जो पूर्वाग्रही दृष्टिकोण है वो एक तरह से जो तथ्यों की जो व्याख्या है उसको प्रभावित करता है। जैसा कि हम जानते हैं कि तथ्य हैं वो अनुभव के वे आंकड़े होते हैं जो निष्कर्ष से भिन्न होते हैं। तथ्य हैं वो प्रसिद्ध इतिहासकार ये इसकार कहता है, कहते हैं कि जो सभी तथ्य हैं वो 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 मछुआरों की पट्टियों पर पड़ी मछलियों की तरह होते हैं। इतिहासकार उन्हें इकट्ठा करता है, घर ले जाता है, पकाता है और अपनी पसंद की शैली में परोस देता है। अर्थात तथ्य हैं वो आ, का चयन है वो इतिहासकार पर निर्भर करता है और उसकी व्याख्या किस प्रकार करनी है ये इतिहासकार पर निर्भर करता है। तो जहाँ एक्टन है उन्होंने एक्टन एक, एक, एक प्रसिद्ध इतिहासकार एक्टन है उसने एक एक तरह से उसकी जो रुचि है वो तथ्यों को प्रस्तुत करने की है वो बिना नमक मिर्च के थी, इसलिए उसने एक तरह से यथातथ्य है वो प्रस्तुत करने का उसने एक तरह से समर्थन किया। और जबकि जॉर्ज कलराक है वो कहता है कि इतिहास में तथ्यों की गुठली से चारों ओर जो विवादास्पद जो विवादास्पद जो व्याख्या का जो गुदा है उसको अलग माना जाना चाहिए। और एक तरह से हम कह सकते हैं कि उसने एक तरह से एक्टन की जो यथा तथ्य प्रस्तुत करने का जो दृष्टिकोण है उसकी वो जो कालरा का वो आलोचना करता है। और वो ये कहता है कि तथ्य से ज़्यादा है, वो गुठली है वो उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि तथ्य पवित्र होते हैं, लेकिन मंतव्यों में कोई बंधन नहीं। सीपी स्कॉट का ये कहना कि तथ्य पवित्र होते हैं, मंतव्यों में कोई बंधन नहीं, अर्थात तथ्य है वो पवित्र होते हैं, लेकिन उनको अलग अलग दृष्टिकोण से है उसकी व्याख्या वो की जा सकती है। तो जहाँ तक हम तथ्यों की प्रकार की हम बात करें तो तथ्य है वो दो प्रकार के होते हैं जिन्हें कठोर तथ्य और कोमल तथ्य कहा जाता है। कठोर तथ्य जिसको मूलभूत तथ्य भी कहा जाता है और एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो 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 कठोर तथ्य हैं वो सभी इतिहासकारों के लिए समान होते हैं और इसे इतिहास की रीढ़ है वो भी कहा जाता है। तो यथातथ्य होना एक दायित्व है, कोई गुण नहीं होता है, क्योंकि इतिहास की पहली आवश्यकता ये होती है, पहली शर्त ये होती है कि कोई भी जो कार्य, जो कोई कोई भी इतिहास की घटना है उसका वर्णन बिना तथ्य के नहीं होना चाहिए। तो यथातथ्य है एक तरह से एक इतिहास लेखन की एक आवश्यक शर्त है वो मानी जाती है। तो मूलभूत जो तथ्य हैं वो हर इतिहासकार के लिए समान होते हैं। वो इतिहास का कच्चा माल नहीं होते, अपितु इतिहासकार का कच्चा माल है, इतिहासकार का जो कच्चा माल है, रॉ मटेरियल है, वो एक तरह से कठोर तथ्य होते हैं। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जैसे कठोर तथ्यों की बात करें, जैसे हम पानीपत के प्रथम युद्ध की बात करें कि पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हुआ, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच के अंदर हुआ। तो यहाँ पर पानीपत नामक जो स्थान है 1526 है, बाबर और इब्राहिम लोदी है, ये एक प्रकार से कठोर तथ्य हैं, क्योंकि इतिहासकार चाहकर भी इसमें कोई है वो तब्दीली नहीं कर सकता। तो कठोर तथ्य वे होते हैं जिसमें कोई परिवर्तन की कोई गुंजाइश नहीं होती है। लेकिन जो कोमल तथ्य हैं उसके विषय में यदि हम कहें कि पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर की जो की विजय होती है और इब्राहिम लोदी की पराजय होती है, ये एक इतिहासकार ये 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 प्रदर्शित करता है, तो इस, इसको हम कोमल तथ्य कहते हैं, क्योंकि इतिहासकार अपनी इच्छा के अनुसार इन तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत कर सकता है। क्योंकि अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में युद्ध हुआ तो उसके अंदर किसकी विजय हुई, किसकी पराजय हुई, तो हर इतिहासकार है वो अलग अलग तरीके से है वो तथ्यों को प्रस्तुत करता है। लेकिन हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ और अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हुआ, ये हार्ड तथ्य है, इसको कोई, इसकी कोई तब्दीली नहीं कर सकता। लेकिन उसका जो परिणाम है वो क्या हुआ इसके विषय के अंदर है, अर्थात उसकी व्याख्या के विषय में है, वो अलग अलग इतिहासकार वो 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 मत प्रस्तुत कर सकते हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि व्याख्या करते समय इतिहासकार की भूमिका कभी कभी अत्यंत है वो एक तरह से महत्वपूर्ण हो जाती है। तो अतीत रूपी विशाल समुद्र में ऐतिहासिक तथ्य, जैसे मैंने आपको बताया कि इतिहासकार ये कहते हैं कि मछलियों की भांति होते हैं, इतिहासकार अपनी रुचि के अनुसार तथ्यों का चयन करता है। इतिहासकार लिखते हैं प्रसिद्ध इतिहासकार व्हाट इज़ हिस्ट्री में कि तथ्य स्वयं नहीं बोलते हैं, अपितु इतिहासकार उन्हें बुलवाता है। और तथ्य जैसे हम कह सकते हैं कि इतिहासकार इतिहासकार ये कहते हैं कि जो तथ्य हैं वो एक प्रकार से बोरे की तरह होते हैं, जब तक उनमें कुछ भरा नहीं जाए तब तक है वो वो खड़े नहीं होते हैं। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि तथ्य में तथ्य का अलग कोई अलग से अपना कोई महत्व नहीं है। जब तक कि है उनमें कुछ उसकी व्याख्या नहीं की जाए, क्योंकि जो व्याख्या है के द्वारा ही वो तथ्य वो खड़े होते हैं, अर्थात तथ्य बोलते हैं। तो केवल उन्हीं इतिहासकार केवल उन्हीं तथ्यों का चुनाव करता है जो उनके दृष्टिकोण का समर्थन करते हैं और जिस दृष्टिकोण को वो भविष्य के अंदर स्थापित करना चाहते हैं उन तथ्यों का ही कोई का वो चयन करते हैं, बाकी तथ्यों को वो छोड़ देते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि तथ्यों का जो चयन है वो एक प्रकार से है, वो इतिहासकार पर निर्भर करता है। इसका लिखते हैं कि तथ्य स्वयं नहीं बोलते, इतिहासकार उन्हें बुलवाता है। तथ्य और इतिहासकार के संबंध है इस प्रकार भी महत्वपूर्ण होता है कि इतिहासकार तथ्य के बिना है वो प्राणहीन होता है, क्योंकि इतिहासकार के पास तथ्य नहीं है तो ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं कर सकता। हम ये कह सकते हैं वो प्राणहीन होता है, बिना जड़ वाला होता है। तथ्य भी इतिहासकार के अभाव के अंदर निर्जीव और अर्थहीन होते हैं, क्योंकि इतिहासकार उन्हें बुलाता है। इसलिए यदि इतिहासकार नहीं हो तो तथ्य निर्जीव है, उसका कोई अर्थ, तथ्यों को अर्थ प्रदान करने का जो काम है वो इतिहासकार करता है। इसलिए इतिहासकार का ये कर्तव्य है कि वह महत्वपूर्ण तथ्यों को ऐतिहासिक तथ्यों के रूप के अंदर वो प्रस्तुत करे और इसके साथ साथ इतिहासकार का ये भी कर्तव्य है कि वो महत्वहीन जो तथ्य हैं उनका परित्याग कर करके इस संबंध इन, जो, इन तथ्यों का जो महत्वपूर्ण तथ्यों का परित्याग करे और इस संबंध में दो प्रकार की जो विचारधारा है वो हमें देखने को मिलती है। तो तथ्यों के संबंध में दो प्रकार की विचारधारा मिलती है, एक यथार्थवादी विचारधारा और एक व्याख्यावादी है, वो विचारधारा हमें मिलती है। तो एक तरह से क्या हम कहें कि यथार्थवादी व्याख्या विचारधारा के अनुसार इतिहास में तथ्यों का अधिकाधिक रूप में जो संकलन करके उन्हें यथारूप में प्रस्तुत कर देना चाहिए और तभी इतिहास का यथार्थ स्वरूप है वो मिल सकता है। तो इतिहास का ये यथार्थवादी जो विचारधारा के समर्थक जो इतिहासकार हैं, जिसमें एक्टन है और रांके जैसे इतिहासकार हैं, उनके, उनका मानना है कि एक तरह से तथ्यों को यथारूप में है वो प्रस्तुत कर देना चाहिए, वही इतिहास है। जबकि व्याख्यावादी जो दृष्टिकोण वाले इतिहासकार हैं उसका मानना है कि तथ्य से अधिक व्याख्या वो महत्वपूर्ण होती है। इतिहास मात्र तथ्यों का संकलन नहीं होता, क्योंकि तथ्यों का जो एक तरह से संकलन यदि कर लिया जाए तो बहुत से तथ्य होंगे, तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या है कि तथ्यों का विश्वकोश बन जाएगा तथ्यों के संकलन करते करते। तो ऐसी स्थिति के अंदर एक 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 तरह से बोरियत है वो होगी। तो केवल तथ्यों का संकलन ही इतिहास नहीं है, क्योंकि तथ्यों के केवल तथ्यों का संकलन करने से तो बहुत ज़्यादा तथ्य हैं वो एकत्रित हो जाएँगे। इसलिए तथ्यों की जो व्याख्या है उसके द्वारा ही वो तथ्य है वो पुनर्जीवित होते हैं। प्रसिद्ध इतिहासकार जो कालिंग कोलिंगवुड है वो तथ्यों के संदर्भ के अंदर है ये बात कहते हैं कि यदि तथ्यों को जैसे हैं वैसे यथारूप के अंदर यदि प्रस्तुत कर देते हैं तो वो कैंची और गोंद की संज्ञा देते हैं कि जो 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 हम जो हम कहें कि एक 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 प्रकार से तथ्यों को यथारूप में जो प्रस्तुत करना वो सीजर एंड पेस्ट हिस्ट्री है।
का सिद्धांत है और इसका जो एक तरह से वो पुरजोर विरोध है वो कोलिंगवुड करते हैं और इसकी आलोचना करते हुए कहते हैं कि इसका अर्थ ये है कि व्याख्या करते समय इतिहासकार को वैज्ञानिक दृष्टि से कार्य करना चाहिए। तो इस तरह से क्या है कि जो तथ्य हैं ऐतिहासिक जो जो व्याख्या है उसके संदर्भ के अंदर है वो एक प्रकार से हम कहें कि ऐतिहासिक जो व्याख्या है उसका अभिप्राय ये है कि अतीतकालिक जो घटनाओं के लिए तथ्य और कारणों को प्रस्तुत करना और प्रत्येक इतिहासकार अतीत की घटी हुई घटनाओं के कारणों को खोजता है और उन्हें क्रमबद्ध रूप में प्रस्तुत करता है। इस प्रकार ऐतिहासिक व्याख्या को भी हम है तथ्यों की मौजूदगी हमें दिखाई देती है और जो व्याख्या को है वो प्रभावित करती है। तो इस तरह से हम कहते हैं कि तथ्यों एक तरह से व्याख्या हम जो करते हैं तो उसमें भी तथ्यों की मौजूदगी है वो हमें दिखाई देती है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो व्याख्या है उसको हम दो प्रकार से है वो उसको प्रस्तुत किया जा सकता है। एक तो युग चक्रवादी युग चक्रवादी जो व्याख्या उसके अनुसार इतिहासकार ये बताते हैं कि भारतीय इतिहास की जो युग चक्रवादी अवधारणा है उसके अनुसार इतिहास एक गतिशील है और उसमें जो जो चार युग हैं जो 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 त्रेता, द्वापर और जो जो कलयुग है क्रेता, द्वापर, त्रेता और कलयुग है, ये चार युग है और प्रत्येक इस युग के अंदर मनुष्य है वो सुख दुख है उसका, उसको भोगता है। और साम्राज्य के उत्थान पतन है वो भी एक तरह से प्राकृतिक नियमों की जो उत्थान पतन में प्राकृतिक नियमों की जो आवश्यकता है उसको बताया गया है। तो कुछ घटना है वो एक तरह से असंभावी होती है। तो इस प्रकार ऐतिहासिक व्याख्या में जो आदर्श शक्तियाँ हैं उसकी भी निर्णायक भूमिका है वो बताई जाती है कि जो प्रथम विश्व युद्ध है उसमें जो विल्सन ने ये कहा था कि मैं युद्ध में भाग लेने लेना चाहता, लेकिन कुछ घटनाएँ ऐसी हैं जिसके कारण से उसे भाग लेना पड़े। तो इसी प्रकार इतिहासकारों के अंदर एक असंभाविता है, व्याख्या के अंदर असंभाविता है उसको भी एक तरह से महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है व्याख्या में। इसमें इतिहास के अंदर ये कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं जो एक तरह से क्या है कि अचानक घट जाती हैं। जैसे पानीपत के द्वितीय युद्ध के अंदर है हेमू है वो घायल हो जाता है, या खानवा के युद्ध की बात करें जिसमें राणा सांगा अचानक घायल हो जाता है तो युद्ध का जो प्रदेश से ही वो एक तरह से बदल जाता है। तो एक तरह से क्या है कि जो असंभाविता है उसको भी एक तरह से इतिहासकार वो व्याख्या में स्थान देते हैं। और इसमें जो इतिहास के अंदर जो संयोग की भूमिका है अर्थात व्याख्या के अंदर संयोग की भूमिका है उसको भी स्थान है वो दे दिया जाता है। तो मार्क्स ये कहता है कि ऐतिहासिक जो घटनाएँ हैं उसमें जो आर्थिक तत्व का महत्वपूर्ण योगदान होता है, जैसे रूस की क्रांति या फ्रांस की क्रांति है, उसका महत्वपूर्ण कारण है वो उसमें आर्थिक तत्वों की महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो इस प्रकार इन इतिहासकारों ने है वो एक तरह से इतिहास की आर्थिक व्याख्या की, अर्थात इतिहास की घटना को दिशा देने के अंदर जो आर्थिक तत्व है वो एक तरह से महत्वपूर्ण था। इस प्रकार व्याख्या के अंतर्गत ये भी कहा जा सकता है कि मूल्य संबद्ध जो व्याख्या है उसको भी है इतिहास में स्थान दिया गया है। तो समसामयिक समाज की आवश्यकता को ध्यान में रख करके है, उसका जब प्रस्तुतिकरण किया जाता है तो उसे मूल्य संवत व्याख्या कहा जाता है। जैसे यदि हम इतिहास में देखें कि जो शेरशाह सूरी है और जो हुमायूं है उसने किस प्रकार है, वो एक प्रकार से है, वो वो शेरशाह सूरी ने हुमायूं के साथ विश्वासघात किया और किस प्रकार है, वो एक प्रकार से हम हम कह सकते हैं कि जो मालदेव के साथ युद्ध हुआ, उसमें किस प्रकार शेरशाह ने है, वो किस प्रकार उनके जो जेता और कुप्पा को अपनी ओर मिला लिया। तो इस प्रकार कैसे कि किस प्रकार विश्वासघात है, उसको भी है वो व्याख्या के अंदर वो स्थान दिया जाता है। तो तथ्यों की तुलना के अंदर है वो एक तरह से हम कहें कि जो व्याख्या है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि इतिहासकार का जहाँ जहाँ तथ्यों का संबंध है वो अतीत से होता है, जबकि इतिहासकार का संबंध है वो वर्तमान से होता है। तो ऐतिहासिक जो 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 एक तरह से हम कह सकते हैं तथ्य व्याख्या के अंदर जो संबंध है उसमें एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो एक प्रकार से जो जो इतिहासकार है उसका जो उद्देश्य है वो वो वर्तमान को प्रशिक्षित करना और भविष्य को है वो मार्गदर्शित करना होता है। तो इस तरह से क्या है कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो जो एक एक जो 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 तथ्य और जो इतिहासकार है उसके बीच के अंदर जो एक जो हम कहें कि, कि क्रिया प्रतिक्रिया है उसकी जो अनवरत प्रक्रिया है उसी को हम इतिहास कहते हैं। अर्थात इसमें इतिहास के अंदर इतिहासकार जो कि वर्तमान का प्रतीक होता है तथ्य जो अतीत के प्रतीक होते हैं उनके बीच में क्रिया प्रतिक्रिया होती है। और ये क्रिया प्रतिक्रिया की जो एक कंटिन्यूस जो प्रोसेस है उसी से वो इतिहास का निर्माण है वो होता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इतिहास के निर्माण के अंदर है इतिहास लेखन के अंदर है वो तथ्यों की तो महत्वपूर्ण भूमिका ही होती है बिना तथ्यों के इतिहास का कोई महत्व नहीं होता। लेकिन तथ्यों के साथ साथ है वो उसकी व्याख्या का भी बड़ा महत्वपूर्ण होता है क्योंकि व्याख्या जब करता है तो इतिहासकार है वो अपने समाज से है अपने सामाजिक परिवेश से है अपनी विचारधारा है अपनी मानसिक क्षमता है उस पर बहुत अधिक निर्भर करता है या उसका वास्तविक उद्देश्य क्या चीज़ स्थापित करना है उस पर जब बहुत ज़्यादा महत्व बहुत ज़्यादा निर्भर करता है कि वह तथ्यों को किस प्रकार प्रस्तुत करे और किन तथ्यों का चयन करे क्योंकि तथ्य बहुत होते हैं और किस तथ्यों को इतिहासकार है वो इतिहास के लेखन के अंदर काम में लेता है अर्थात कौन सा तथ्य ऐतिहासिक होता है ऐतिहासिक बनेगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि इतिहासकार है उसको ऐतिहासिक बनाता है या नहीं बनाता। तो इस प्रकार जो इतिहास के अंदर है वो तथ्यों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है लेकिन तथ्यों की एक तरह से भूमिका के साथ साथ है वो एक प्रकार से व्याख्या की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि इतिहासकार ऐतिहासिक तथ्यों के आधार पर है वो एक तरह से वर्तमान को है वो प्रस्तुत करता है। वर्तमान की दृष्टि से वो अतीत का निरूपण करता है। तो इस तरह से जो प्रसिद्ध इतिहासकार जो क्रोचे है, उसने कहा था कि संपूर्ण इतिहास है, वो समसामयिक होता है। तो उसका क्रोचे का अभिप्राय ये था कि वर्तमान दृष्टिकोण से है वो अतीत का निरूपण है, वो किया जाना चाहिए। और इसलिए इतिहासकार अतीत के जो अंतराल में छिपे हुए जो तथ्य है उसका संकलन ही नहीं करता, अपितु वर्तमान परिप्रेक्ष्य के अंदर है वो एक तरह से समसामयिक दृष्टिकोण से है वो उनका मूल्यांकन करता है, अर्थात व्याख्या करता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो एक तरह से है जो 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 एक तरह से जो सामाजिक जो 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 समसामयिक जो सामाजिक आवश्यकता है उसके अनुसार वो इतिहासकार है। अतीत के तथ्यों की जो गवेषणा है उसके लिए है एक तरह से प्रेरित होता है या बाध्य होता है। तो हम कह सकते हैं कि अतीत में वर्तमान की रुचि को एक प्रकार से वो प्रधानता वो दी जाती है। अतीत का जो अध्ययन है वो वर्तमान और भविष्य को नियंत्रित करने के लिए है। एक तरह से वर्तमान और भविष्य को नियंत्रित करने के लिए है वो एक तरह से अतीत का जो अध्ययन है वो किया जाता है। तो प्रसिद्ध इतिहासकार जो कॉलिंगवुड है उसने एक तरह से जो आइडिया ऑफ हिस्ट्री है उसके अंदर इस बात को प्रतिपादित किया कि जो अतीत संबंधी जो प्रमाण है इतिहासकार के मस्तिष्क में रहता है और जि, जिसका प्रयोग वह समसामयिक परिवेश में करता है, लेकिन इन प्रमाणों के संबंध में वर्तमान से नहीं होता, अपितु अतीत में ही रहता है। तो अतीतकालिक ऐतिहासिक तथ्य जिसका प्रयोग इतिहासकार करता है वह मृत या निर्जीव नहीं है, अपितु वर्तमान में सजीव दिखाई देता है। तो इतिहास मात्र ऐतिहासिक तथ्यों का संकलन ही नहीं है, अपितु समसामयिक आवश्यकता के अनुसार है। अतीत का जो एक तरह से है वो वो, वो पुनर्निर्माण है या अतीत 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 का वो पुनर्निर्माण है वो करता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर है वो हमें तथ्यों की जो एक तरह से भरमार मिलती है और हम ये कह सकते हैं कि जो तथ्य जिसको इतिहासकार है वो ऐतिहासिक तथ्य बनाता है वो एक तरह से इतिहास की रीढ़ होती हैं। और एक तरह से किसी घटना को स्थापित करने के लिए अधिक से अधिक तथ्यों का जो समावेश करना है वो इतिहास के लिए महत्वपूर्ण होता है। लेकिन एक तरह से क्या है कि इतिहासकार का दायित्व है कि वो यथा तथ्य है वो एक तरह से है वो उसको यथातथ्य है वो घटना को प्रस्तुत करे। लेकिन केवल घटना केवल तथ्य के रूप में केवल तथ्यों को प्रस्तुत करने से ही है वो यदि करेगा तो ऐसी स्थिति में इतिहास है अरुचिकर हो जाएगा और उसका कोई अर्थ नहीं रह जाता। इसलिए इतिहास में तथ्यों की यदि व्याख्या नहीं की गई तो ऐसी स्थिति के अंदर है उसका आ, कोई महत्व नहीं रह जाता। इसलिए इतिहासकार को चाहिए कि वो तथ्यों का जहाँ तक संभव हो वो बिना बाइस हुए है वो पूर्वाग्रह से ग्रसित हुए है वो तथ्यों को हो वो एक तरह से प्रस्तुत करे और एक तरह से ज़्यादा से ज़्यादा एक तरह से जो विश्वसनीय इतिहास है उसको प्रस्तुत करने का वो प्रयास करे।
लेकिन एक तरह से जो पूर्वाग्रह से ग्रसित हुई वगैरह है वो पूर्वाग्रह से नहीं बचा जा सकता। एक तरह से पूर्वाग्रह और इतिहासकार का एक तरह से चोली दामन का संबंध होता है। लेकिन फिर भी है वो इतिहासकार को चाहिए कि वो एक तरह से पूर्वाग्रह को है, एक तरह से अपने आप को नियंत्रित को, को, को नियंत्रित करे। तो इतिहास लेखन के अंदर क्या है कि जो एक तरह से इतिहास लेखन को जो व्याख्या प्रदान बनाने के लिए जो ऐतिहासिक तथ्य है उसका जो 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 तथ्यों का जो चयन है उसमें की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और एक तरह से जैसे कि मैंने बताया कि इतिहासकार वो समसामयिक या सामाजिक रुचि के अनुरूप है वो तथ्यों का संकलन करता है और फिर उसकी व्याख्या भी उसी प्रकार से वो करता है। जैसा उसका सोच होता है, जिस दृष्टिकोण से वो तथ्यों को देखता है, घटना को देखता है, उसी के अनुसार वो व्याख्या करता है। तो हम कह सकते हैं कि केवल तथ्य ही सब कुछ नहीं है, अपितु जब तक इतिहासकार है वो तथ्यों की व्याख्या किस प्रकार करता है, ये एक महत्व, ये महत्वपूर्ण कारण होता है। तो तथ्य और व्याख्या के अंदर है वो एक महत्वपूर्ण संबंध होता है, लेकिन तथ्यों को इतिहासकार किस रूप के अंदर वो बुलाएगा, किस रूप के अंदर वो प्रस्तुत करेगा, यह केवल इतिहासकार पर ही निर्भर करता है। तो एक तरह से इतिहास के अंदर है वो तथ्य और जो व्याख्या है उसके अंदर महत्वपूर्ण संबंध होता है। इसलिए हम केवल एक टन या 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 हम कहें कि जो रांके है उसके अनुसार तथ्य को यथा रूप प्रस्तुत करना है, ये इतिहास के लिए है वो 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 एकदम से पूर्ण रूप से है वो एक तरह से संभव नहीं है। और इसलिए प्रसिद्ध इतिहासकार इस ने कहा कि इतिहास है वो इतिहासकार और तथ्य के बीच एक अंतिक अंतःक्रिया की एक अविच्छिन्न प्रक्रिया है एवं वर्तमान और अतीत के बीच अनवरत परिसंवाद है। उस परिसंवाद को ही हम इतिहास हम कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अब ये परिसंवाद है वो कितना निष्पक्ष है, कितना पूर्वाग्रह से पूर्वाग्रह से मुक्त है, ये इतिहासकार पर निर्भर करता है कि वो किस प्रकार वो निष्पक्ष इतिहास है। एक निष्पक्ष जो व्याख्या है वो हमारे सामने है, वो प्रस्तुत करता है और घटना को पुनर्जीवित करने का है वो कार्य करता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ऐतिहासिक तथ्य और इतिहासकार का संबंध है वो अतीत और वर्तमान का संबंध है। दोनों इन दोनों में जो इतिहास रूपी जो जो परिकलात्मक सेतु का निर्माण है वो होता है। और एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि इतिहास है वो एक एक तरह से जो इस, इसके अंदर एक तरह से वो सेतु का कार्य है वो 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 होता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो इतिहास है वो वास्तव में इतिहासकार का अतीत के संबंध में जो निर्णय होता है और जिसका उद्देश्य वर्तमान को प्रशिक्षित करना और भावी पीढ़ी के कल्याण के लिए है, वो एक तरह से मार्गदर्शन है, वो प्रदान करना होता है। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।